हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे class4 की इंग्लिश की worksheet नंबर 177 जो कि 24 फरवरी 2021 की है। आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ली गई है। यूनिट है इसका 8, going to buy a book, page number 139 से लेकर 142 तक। इस worksheet को स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास ही पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की worksheet. Good morning dear children, शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। Let us read the lines given below from the story going to buy a book. तो हमारी जो कहानी है going to buy a book की, उसकी कुछ पंक्तियाँ, उस कहानी की कुछ पंक्तियाँ यहाँ नीचे दी गई हैं, इनको हमें पढ़ना है। Should we go to the big market? क्या हमें एक बड़े मार्केट में जाना चाहिए? Should we go to the small shop? क्या आप, क्या हमें एक बहुत छोटी सी दुकान पे जाना चाहिए? Should I buy a thin book? I am unable to decide. क्या मुझे एक पतली किताब खरीदनी चाहिए? मैं समझने में नाकामयाब हूँ। तो देखिए हमने तीन पंक्तियाँ पढ़ी, इसमें बिग, स्मॉल और थिन, ये सब क्या है? Did you notice the underlined words? They are describing a market, a shop and a book. तो वो बिग, स्मॉल और थिन, बिग क्या है? मार्केट को डिस्क्राइब कर रहा है, और स्मॉल शॉप को डिस्क्राइब कर रहा है, और थिन बुक को डिस्क्राइब कर रहा है। कैसे? अगर मैं बोलूँ should we go to the big market, अब मैंने बोला कि क्या हमें एक बड़े मार्केट में जाना चाहिए, तो मार्केट तो है, वो मार्केट है। अब वो मार्केट कैसा है? बड़ा है। तो मार्केट को बताना कि वो कैसा है, बड़ा। किसी भी चीज़ के बारे में बताना, किसी नाउन के बारे में बताना। शॉप, वो दुकान कैसी है? छोटी है। किताब कैसी है? पतली है। तो ये है हमारे डिस्क्राइबिंग वर्ड्स। क्या आपको याद है हमने पढ़े थे ना ये describing words? Do you remember these words are called describing words? क्या आपको याद है इन शब्दों को हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कहते हैं। Let us revise. तो चलिए हम फिर से इसको रिवाइज करते हैं और समझते हैं। Words that describe the quality of a person, place, animal or thing are called adjective. तो देखो इन शब्दों को डिस्क्राइबिंग वर्ड के साथ साथ हम एडजेक्टिव भी कह सकते हैं। ऐसे शब्द जो कि किसी आदमी, किसी स्थान, किसी वस्तु, किसी जानवर के बारे में बताते हैं, उनको हम एडजेक्टिव कहते हैं। किसी की खूबी बताना कि वो कैसा है, किसी की बुराई बताना, कुछ ऐसा। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं सिंपल सा कि राम एक अच्छा लड़का है, तो राम एक अच्छा लड़का है, यहाँ पर जो राम है वो है आदमी, एक पर्सन है, यानी एक बॉय है, तो राम एक लड़का है। अब राम के बारे में क्या खूबी बताई जा रही है कि वो अच्छा है, तो अच्छा क्या हो गया हमारा एडजेक्टिव, ठीक है। For example, mango is sweet and tasty fruit.
जो आम है वो काफ़ी प्यारा और काफ़ी टेस्टी फल है, है ना। तो ये सेंटेंस है। अब यहाँ पर जो मैंगो है वो एक चीज़ है, वो एक फ्रूट है। अब मैंगो कैसा है? कैसा है वो? स्वीट है और टेस्टी है। तो स्वीट और टेस्टी हमारे एडजेक्टिव हो गए, क्योंकि हमने किसी चीज़, किसी मैंगो के बारे में, किसी फ्रूट के बारे में बताया कि वो कैसा है। तो किसी पर्सन, प्लेस, एनिमल या थिंग, किसी भी चीज़ के बारे में अगर हम उसकी खूबी बताएं, वो कैसा है, वो किस रंग का है, वो कैसा दिखता है, वो कैसा स्मेल आती, आती है उसकी, तो उन शब्दों को हम एडजेक्टिव कहते हैं। क्लियर? चलिए अब हम और, और क्वेश्चन करेंगे, फिर और अच्छी तरीके से समझेंगे। Here in the above sentence, sweet and tasty are describing words that are describing the quality of the mango. तो वही बता रखा है कि स्वीट और टेस्टी जो है वो एडजेक्टिव है, क्योंकि वो मैंगो के बारे में बता रहे हैं। Now look at the nouns naming words given below and write down a describing word for each. तो यहाँ, अ, कुछ शब्द लिखे हुए हैं जैसे हेयर, लीफ, पीकॉक और फ्लावर्स। अब हमें इनकी खूबी बतानी है जिससे वो एडजेक्टिव बन जाए। जैसे यहाँ पर बाल लिखे हुए हैं तो इस लड़की के बाल लंबे हैं तो मैंने लिख दिया लॉन्ग हेयर। अब लॉन्ग हेयर में बाल, बाल कैसे हैं? लंबे हैं, तो ये लॉन्ग क्या हो गया हमारा? ये हो गया हमारा adjective. Okay, is it clear? अब हम सेकंड देखेंगे पीकॉक। यहाँ पर पीकॉक लिखा हुआ था, मैंने इसमें ऐड कर दिया ब्यूटीफुल। तो यहाँ ब्यूटीफुल पीकॉक, इसमें हमें पता चला कि पीकॉक तो है वो, लेकिन वो कैसा है? ब्यूटीफुल है। तो ब्यूटीफुल यहाँ पर एडजेक्टिव हो गया। ठीक है, तो हमें यहाँ पर कुछ ऐसे शब्द ऐड करने थे जिससे वो एडजेक्टिव बन जाए। यहाँ लीफ लिखा हुआ है, हमें दिख रही है ये लीफ ग्रीन है, तो हमने ल-, यहाँ लिख दिया ग्रीन लीफ। अब अगर हम इसे पढ़ें तो इसमें हमसे एडजेक्टिव पूछा जाए तो हम क्या बताएंगे? वो पत्ता तो है, लीफ तो है, लेकिन वो कैसे है? ग्रीन है। किस रंग की है? ग्रीन रंग की है, है ना। तो ग्रीन हमारा एडजेक्टिव हो गया, किसी की कोई चीज़ बताना। अब देखो लवली फ्लावर्स, लवली मैंने ऐड क्यों किया? एडजेक्टिव के तौर पे ऐड किया। अब देखो वो फ्लावर्स तो हैं, फूल तो हैं, लेकिन कैसे हैं? लवली हैं, प्यारे हैं। ठीक है, तो लवली क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। ये हमारा क्वेश्चन है। अब हम देखेंगे, Dear children, now that you have learned more about describing words in the previous worksheets, let's do an interesting exercise. तो अगर अब देखो आपने ये जो एडजेक्टिव हैं, जो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं, उनके बारे में काफ़ी worksheets में पढ़ा हुआ है, तो अब हम एक इंटरेस्टिंग से एक्सरसाइजेस करने जा रहे हैं उसके बारे में। Describing words can tell about what something looks like, smell like, taste like, sound like, feels like.
इसका मतलब जो एडजेक्टिव होते हैं, जो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं, वो किस किस चीज़ के बारे में बताते हैं कि कोई चीज़ कैसी दिखती है, किसी चीज़ की खुशबू कैसी है, कोई चीज़ कैसी खाने में है, कोई चीज़ की आवाज़ कैसी है और कोई चीज़ कैसी महसूस होती है। तो इन सबको बताने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं? डिस्क्राइबिंग वर्ड्स यानी एडजेक्टिव। अब जैसे एडजेक्टिव कैसे दिखते हैं, वो भी हमारे शब्द होते हैं एडजेक्टिव। जैसे कैसा दिखता है कोई, जैसे वो बड़ा दिखता है, लार्ज दिखता है, स्मॉल यानी छोटा दिखता है, थिक यानी पतला दिखता है, थिन यानी पतला दिखता है, थिक यानी मोटा दिखता है, डार्क यानी ज़्यादा अंधेरा वाला दिखता है। तो कोई चीज़ कैसी दिखती है तो उसको भी हम एडजेक्टिव कहते हैं, क्योंकि उसके बारे में बताया जा रहा है कि वो कैसी दिखती है। कोई चीज़ की खुशबू कैसी है, फ्रेश है, स्मोकी है, स्वीट है, स्मेली है, कैसी खुशबू है, तो कैसी खुशबू है वो भी हमारा एडजेक्टिव हुआ, क्योंकि बताया जा रहा है कैसी उसकी खुशबू है, कैसा उसका स्वाद है। फॉर एग्जाम्पल स्वीट है और खट्टा मीठा है, बिटर है, सॉल्टी है, क्रंची है, कैसा है उसका स्वाद, तो वो स्वाद भी क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया कि हमें बताया जा रहा है कि कैसा है उसका स्वाद, उसके बारे में ही तो बताया जा रहा है ना। और एक साउंड लाइक यानी उसकी आवाज़ कैसी है, चाहे वो क्वाइट हो, चाहे वो काफ़ी लाउड हो, ज़्यादा ही तेज़ी वाली हो, चाहे वो काफ़ी स्वीट हो, मेलोडियस हो, कैसी भी उसकी आवाज़ हो, वो भी हमारा अगर कोई भी साउंड किसी भी सेंटेंस में बताया जा रहा है कि उसकी आवाज़ कैसी है, वो भी हमारा एडजेक्टिव हो जाएगा, क्योंकि उसके बारे में बताया जा रहा है कि कैसी है उसकी आवाज़, कैसा वो महसूस है, कैसा महसूस कर सकते हैं हम, स्मूथ है वो, रफ है, स्टिकी है, हैवी है, भारी है, पतला है, हल्का है। ये सारी चीज़ें हमारी एडजेक्टिव में आती हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स में आती हैं। तो आप बस ये समझ सकते हैं ऐसे शब्द जिसमें कुछ भी बताया गया हो कि वो कैसा है, चाहे वो दिखने में कैसा है, चाहे वो सूंघने में कैसा है, चाहे वो खाने में कैसा है, चाहे वो उसकी आवाज़ कैसी है, चाहे वो कैसे महसूस होता है, सब कुछ एडजेक्टिव होता है। Now look at the pictures given below and describe them. अब यहाँ पर हम देखेंगे और इनको डिस्क्राइब करेंगे। इंसेंस स्टिक्स यानी जो आपकी अगरबत्ती होती हैं, घर पे आपने देखी होंगी, ये अगरबत्ती है, ये कैसी हैं, व्हाट दे स्मेल लाइक, इनकी खुशबू कैसी होती है, फ्रेश होती है, तो यहाँ हम फ्रेश लिख देंगे। तो इनकी खुशबू कैसी होती है, फ्रेश होती है। तो ये जो फ्रेश है वो क्या हो गया, हमारा एडजेक्टिव हो गया, डिस्क्राइबिंग वर्ड हो गया। लेमन, लेमन भी आप सभी के घर में रखा होगा, है ना, नींबू जिसको हम बोलते हैं। व्हाट इट टेस्ट लाइक, मतलब इसका स्वाद कैसा होता है, खट्टा होता है, सौर होता है, है ना। तो सौर क्या हो गया, मैंने बताया ना इसका स्वाद कैसा होता है, सौर होता है, हमने लिखा तो सौर हो गया हमारा डिस्क्राइबिंग वर्ड, एडजेक्टिव बोल सकते हैं, है ना। तो किसी भी चीज़ के बारे में बताना, उसकी खूबी, उसकी बुराई, कुछ भी बताना एडजेक्टिव कहलाता है। ओके, तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था और यही हमारी आज की worksheet थी और इसमें हमने रिवाइज किए एडजेक्टिव यानी डिस्क्राइबिंग वर्ड। ओके, Let's have some more fun by doing exercises given on the page number 120 of the English workbook. अगर आपको ऐसा और मज़ा करना है और ऐसे क्वेश्चंस करने हैं तो आपको जो अंग्रेजी यानी इंग्लिश की वर्कबुक मिली है उसका पेज नंबर 120 आप कर सकते हैं। आई होप आपको अच्छी तरीके से ये वर्कशीट समझ आई होगी। अच्छा, अगर आपको कोई भी डाउट रह जाता है ना वर्कशीट में, कुछ भी समझ नहीं आता, तो आप लोग मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगी और बताऊंगी कि क्या आपको समझ नहीं आया। ओके, तो लाइक कीजिए वीडियो को, अ, सभी फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए जिससे वो भी जल्दी से जल्दी वर्कशीट को समझ सकें, पूरा कर सकें। And thank you for watching.